अगला चैप्टर अपना पीडेक्टेवल तो ध्यान से समझना पीडेक्टेवल बहुत अच्छा और इंपोर्टेंट चैप्टर है और एक्जाम में बहुत ही ईजी और बहुत सिंपल कुश्चन आते हैं आप आराथ आसानी से कर सकते हो अगर आपने अच्छे से पढ़ दिय जातों ठीक है तो पहली बात तो पीडेक्टेवल में हम एलिमेंट को क्लासिफाई करते क्यों हैं एलिमेंट का क्लासिफिकेशन क्यों जरूरी पड़ा क्योंकि एलिमेंट की सिस्टमेटिक स्टडी करने के लिए हम क्लासिफाई करते हैं अब पीडेक्टेवल में डेवलप फिर उसके बाद एक scientist और Newland उन्होंने अपना law of octave दिया 1865 में, ठीक है, उसके बाद फिर mentally by 1869 में, तो इस तरीके से बहुत सारा development हुआ प्रियक्टेवल में, फिर 1913 में मोजले ने भी काम किया इस पर, तो बहुत सारी चीजें हुई time time के साब से, तो सबसे पहले स्टार्ट क जन्होंने study की थी, पिरिक्टेवल के बादे में, जिसका नाम था डोवरीनर, डोवरीनर law of tride, इन्होंने क्या करा, इन्होंने तीन element select किये, और उनकी property को इस तरीके से बताया है, कि जो पहला और तीसरा element है, उसके जो atomic mass का average होगा, वो second वाले का आएगा, जैसे, अगर एक tride से मैं समझाओं, तो lithium, sodium और potassium, lithium का mass number कितना होता है, 7, sodium का mass number कितना होता है, 23, potassium का mass number कितना होता है, 39, तो अगर मैं पहले और तीसरे का average निकालूँगा, तो वो क्या आएगा, second के बराबर आएगा, तो उन्होंने ये बोला, statement उनका ये था, कि the arithmetic mean of, the arithmetic mean of atomic weight of, first and, third element, is nearly equal to, atomic weight of, second element, ये इनका statement है, अगर अपन चेक करें, तो चेक कर लो, 7 plus 39, इसका mean आ गया, आपका, divide by 2, 46 by 2 means 23, तो यही atomic weight किसका आना चीए, इसके, या तो बराबर आजाए, या nearly equal आजाए, तो यहार आए 23, इसका, तो डोबनीरर का एक triad ये हो गया, lithium, sodium, potassium, इसके अलावा और भी triad थे, जो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, यह एक triad था, calcium, strontium, barium का, ठीक है, एक triad और था, chlorine, bromine और iodine, ठीक, तो पहले वाले और तीसरे वाले का mass number का, अगर हम mean निकालें तो वो second वाले के बराबर आता है, तो एक example से मैंने आपको बता दिये, बाकी यह दो triad भी इसके याद रखना, इसके बाद जो scientist थे दूसरे, वो थे newland, newland's law of octave, इन्होंने element को किस तरीके से arrange किया, इन्होंने element को ऐसे arrange किया, कि जो every eighth element है, उसकी property nearly first element के बराबर होगी, जैसे आपके musical note होते हैं, उसी तरीके से, तो इसका जो law of octave था, वो किस तरीके से बना रहा हूँ है, lithium, beryllium, boron, carbon, nitrogen, oxygen, fluorine, inert gases इसके टाइम पर नहीं थी, ध्यार लखना, इसके बाद फिर sodium, chlorine तक पहुंचे, फिर इनर्ड के सा, आगी अभी, जो हमें पता, उस समय नहीं पता थी, potassium और calcium, और इसका जो law of octave लगता है, वो atomic number 20 तक ही valid होता है, मतलब बहुत सारे element में इसका law of octave नहीं लगता है, मतलब जो पहले element की property है, वही eighth element की property होगी, ठीक है, जैसे beryllium की property magnesium से match करेगी, इसकी property calcium से करेगी, lithium की sodium से और potassium से करेगी, वैसे ही इनकी properties match करेगी, तो ये इनका law of octave था, बहुत सारे element में नहीं था, इसलिए डिसकार्ड कर दिया गया, नोट कर लो फिर आगे बढ़ते हैं, अब मेंडलीव की प्रिएक्टेबल पे, आगे बढ़ते हैं, मेंडलीव के वर्क को समझते हैं, क्या कियाता है इन्होंने, तो मेंडलीव के प्रिएक्टेबल से रेलेटेट पहला पॉइंट लिखो, फिजिकल एंड केमिकल प्रॉपरटीज, फिजिकल एंड केमिकल प्रॉपरटी का मतलब क्या है, फिजिकल प्रपरटी जैसे melting point, boiling point, density इस टाइप की chemical properties हम था chemical reactions ठीक है physical and chemical properties are periodic function are periodic function of atomic masses तो इन्होंने क्या किया था इसमें इन्होंने point number 2 में हम लिखेंगे he arranged then known elements उस time के जो elements थे है in order of increasing atomic mass increasing atomic mass में रखाता है ठीक है और इन्होंने ये भी ध्यान रखा था कि जहां भी physical and chemical properties same आ रही है वो same group में आना चीए और जहां पर gap की जरूत है वहां पर gap भी दिये इन्होंने ठीक है बाद मैं मैं बताऊंगा इनका एक बहुत ही अच्छा वर्ग भी था गेलियम और जर्मिनियम के बारे में इन्होंने बहुत अच्छी बात बोली थी अभी तो अपन इसके पॉइंट लिख रहे हैं उसके बारे में आगे बताऊंगा तो increasing atomic mass के हिसाब से अरेंज किया और जहां भी gap आ रहा है जहां भी gap की ज़रुत है वहाँ gap दे देंगे और physical और chemical property क्या होगी same रहेगी मत्दब हर एक element उसी group में follow ना चाहिए third point यह है कि mandalip के according जो group थे वो nine group थे कौन-कौन से nine group थे उन्होंने ऐसे लिखा था one, two, three, four, five, six, seven, eight और एक zero group ऐसा था तो टोटल nine हो गई यह और उनके हिसाब से जो period थे वो period कितने थे one, two, three, four, five, six, seven period थे पहले वाले को बोलते हैं very short period यह होते हैं short period यह long यह long यह long यह very long और यह incomplete एसा होता है ठीक है तो इनके बारे में इन्होंने क्या क्या बताया था उसके बारे में हम यहां लिख रहे हैं एक तो इन्होंने बोला था गेलियम के बारे में और गेलियम के इन्होंने उस ताइम पे गेलियम तो बाद में आया उस ताइम पे इन्होंने बोला एक का एलुमिनियम ठीक है और एक बोला ओंभरानों ने एका सिलीकॉन एका एलिमिनियम का आगे जाके नाम पड़ा गेलियम और इसका आगे जाके नाम पड़ा जब डिस्कवर हुए जर्मेनियम उन्होंने क्या प्रिडिक्ट किया था उन्होंने बोला था कि जो अडसrab přोड़ा जो मास है वह इसका आएगा एका aluminum का 68 और जब discover हुआ तो gallium का atomic mass 70 उन्होंने predict यह किया था आया यह और germanium का मतलब एक का silicon का उन्होंने 72 predict किया था और जब discover हुआ तो 72.6 आया ठीक और उन्होंने oxide का nature बताया कि इसके जो oxide होंगे वो E2 O3 type के होंगे तो जब इसके oxide बने तो वो GA2 O3 टाइप के मिले, तो इनकी ये वाली भविस्त्सवानी सही हो गई, और इसके जो बोले उन्होंने, ओक्साइड EO2 टाइप के, और जब बने तो GA2 O2 इसका ओक्साइड बना, हेलाइड का प्रडिक्षन किया इन्होंने, इन्होंने बोला कि हेलाइड होंगे का aluminum के ecl3 और जब बने तो gecl3 और इसका वोला ecl4 और जब इसके बने तो gecl4 तो इन्होंने क्या करा है लाइड और oxide के बारे में बताया atomic mass के बाराया even melting point boiling point के बारे में भी इन्होंने prediction किया इसका low होगा इसका high होगा तो इसका 300 के अप्रोक्स होता है किर वो data आपको याद नहीं करना मतलब इनका work समझ लो क्या हुआ था इन्हों ने कुछ prediction किये थे यह इनके prediction थे और जब discover हुए तो यह यह prediction थे और जब यह discover हुए तो यह मतलब इनकी जो भविस्मानी थी वो पूरी तरीके से सही हो गई थी तो यह इसलिए इनको बहुत ज्यादा appreciate किया गया मेंडलीव का नाम आपने बहुत इनकी टाइम पर तो लोधर मेयर ने क्या किया था physical property के basis पर classification करना सही समझा था उनके according मेंडलीव का atomic mass का according चल रहा था तो physical properties से जब उन्होंने volume निकाला atomic volume निकाला atomic mass का और atomic volume का उन्होंने curve बनाया तो atomic volume और atomic mass का curve यह है volume centimeter cube में है यहाँ पर और mass EMU में है कैसे निकाला उन्होंने atomic mass को density से डिवाइड कर दिया density तो पता ही थी सबकी तो atomic volume आया तो इस type का भयानक सा curve आया जो कि बहुत सारे लोगों की समझ से परे था कि इस तरीके से इतनी complicated चीज आ रही है अपने आप में complicated है तो इनका इस वज़े से अपरू भी नहीं हुआ मेटल होंगे एलकली मेटल्स जो होंगे वो कर्व में crest occupy करेंगे मतला peak पर रहेंगे atomic volume इनका सबसे अधा आया second point जो alkaline earth metal है alkaline earth metal alkaline earth metal alkaline earth metal alkaline earth metal जो है वो कहां मिलेंगे at midpoint at midpoint in descending portion जो कर्व नीचे की तरफ आ रहा है उसमें मिलेंगे जैसे यह हो गया इस type से है तीसरा transition elements इस कर्व में मैंने बनाए नहीं बाकी आगे होते है transition element है ना transition elements यह trough occupy करेंगे transition element क्या occupy करेंगे trough चौथा जो halogenes है halogenes occupy occupy ascending portion ascending portion before inert gas तो यह point है तो अगर मैं इन सारे points से related एक ऐसे rough sketch बनाओं तो कैसा दिखेगा आपको देखो इस तरीके से बना सकता हूँ है कैसे देखना यह क्या हो गए peak alkali metal ठीक है crest हो गए trough क्या हो गया transition ठीक है याद रखने के लिए आप ऐसे लिख सकते हो ट्रफ क्या हो गया transition descending portion में midpoint पे क्या मिलेगा आपको alkaline alkaline मिलेगा ठीक है alkaline earth metal ascending portion में पहले क्या मिलेगा आपको halogens और बाद में क्या मिलेगा inert gas तो यह हो गया inert gas और यह क्या हो गया halogen तो इस तरीके से आप इस observation को याद रख सकते हो ऐसा diagram बनाके है ना बाकी अपने अब में भयानक सा topic था loser mayor जो कि उस time पर discard कर दिया गया और mandalip को आगे बढ़ाए गया ठीक है note कर लो इसको अगे बढ़ते हैं अगली periodic table जिसको अबन बोलते हैं modern प्रिक्टेवल या फिर most प्रिक्टेवल लॉंग फ्रिक्टेवल भी नाम है इसका तो ध्यान से देखना आप लॉंग फ्रिक्टेवल या most प्रिक्टेवल मोजले ने क्या किया था पहला point हम इसमें लिखेंगे He studied the frequency of X-rays produced by bombardment of beam of electron on metal surface. Metal surface, तो इसने frequency की study की थी, ठीक है, इसके बारे में detail में आप modern physics में पढ़ोगे आप, ठीक है, मोजलेस की एक equation होती ही, वो आप modern physics में पढ़ोगे, क्या काम था वो हम सिर्फ लिख रहे हैं, कि frequency की study करी थी, metal plate पर electron की beam डालके, और क्या मिला इनको, the square root of frequency, the square root of frequency is directly proportional to, is directly proportional to the effective nuclear charge, यह atomic number बोल सकते हैं पने न, effective nuclear charge Z, that is atomic number, not atomic mass, equation में लिख देता हूँ, बाकि detail में modern physics में आएगा, root new is equal to Z, A minus B, और आपको, sorry, root new is equal to A, Z minus B, यह equation होती है, और आपको इस equation का detail physics में पढ़ाया जाएगा, बस हमें यहाँ पर क्या समझना है, कि frequency की इन्होंने study की थी, और frequency और Z का relation क्या होता है, यह relation होता है, root new is equal to A, Z minus B, यह relation होता है, अब इसके according इन्होंने जो periodic law बनाया, वो क्या बनाया, तो periodic law लिखेंगे, periodic law यह होता है, कि ता physical, and, chemical properties, are periodic function, are periodic function of atomic number, तो इन्होंने क्या किया, atomic number क्या according, periodic table को arrange कर दिया, और इनकी periodic table में, जो periods थे, वो थे seven, और क्या-क्या उसका नाम था, one, two, three, four, five, six, seven, ऐसा digit से denote करते हैं, और जो groups थे, वो थे, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, और eighteen, तो eighteen group और, seven period होते हैं, किसमें? मोजले की periodic table में, जिसको long form of periodic table भी बोलते हैं, और जितने भी ये period होते हैं, हर period जो start होता है, उसमें starting का element, alkali metal होता है, और last वाला, inert gas होता है, और हर एक period के सभी element में, valence and self same रहती है, इसके बारे में हम detail में, पूरी periodic table बना लेते हैं, तो उससे मैं आपको सारी चीज़े clear कर दूँगा, ठीक है, तो पहले इसको नोट कर लो, फिर हम आज वाली जो आज periodic table चलती है, वो हम बनाएंगे, और उसको याद रखने के लिए, मैं आपको बहुत अच्छे अच्छे जिंगल बताऊँगा, ठीक है, तो ध्यान से देखते जाओ, यह है अपनी long form of periodic table या modern periodic table, पूरी बना रखी मैंने board पे, तो आपन क्या करते हैं, यहां से सुरू करते हैं, इधर से start करेंगे, याद रखना, कैसे याद रखना देखो, पहला वाला है हेलीना की रूबी से friendship, हेलीना की रूबी से friendship, इस तरीके से याद करते जाना, दूसरा वाला याद रखोगे, बेटा मांगे कन्या सुन्दर बाप राजी, बेटा मांगे कन्या सुन्दर बाप राजी, इस तरीके से याद करोगे, आप चलते हैं अपन यहाँ पे, फिर मैं यहाँ बाप पेस आऊँगा, इसको याद रखो के बेगन, आलू, गाजर, इन थेला, बेगन, आलू, गाजर, इन थेला, इस तरीके से, यह कहें सीता जी, सुनो पारवती, कहें सीता जी, सुनो पारवती, इस तरीके से, इसका है नाना पार्टिकर एस्वरिया सब्विंदास या ऐसे भी याद रख सकते हो न्यूजिलेंड, पाकिस्तान, उस्टेलिया सब्विकारी या ना पुकारो एसे सब्विकारी हो जो भी आपको याद करना है तीनों मैंने बता दिये इसका है उससे टीपो उससे टीपो या फिर old style से टीपो ऐसे भी याद रख सकते हो old style से टीपो ऐसे भी याद रख सकते हो इसका है फिर कल बाहर आई आरती फिर कल बाहर आई आरती ऐसे या फसल बोकर आई आंटी ऐसे भी याद रख सकते हो अगला वाला है हेमा नेहा और करीना जीती रहना ठीक हेमा नेहा और करीना जीती रहना इस तरीके से यह हो गया अब आप इसमें आज़ो डी ब्लोक में डी ब्लोक में क्या एक छोटी सी स्टोरी है इसमें क्या होता राजपाल यादब को तो जानते हैं आप तो राजपाल यादब के सपने में याना गुपता आती हैं तो राजपाल यादब कहते हैं सोचो तो याना लगती जवरदस्त है वैसे निगाहें भी तरसा करें मुहबत वाले मन टकराए आयरन पे डिक रूठे उस सनम को रहे इंतजार निकल पड़े पटाने को आज और जिन्दगी कद्दू हो गई इस तरीके से इसको याद कर लेना अब एफ ब्लोक का कैसा याद रखना देखो यहां से सीने पर नदियां प्रेम की समाई यूही गदगद तब दिल हुआ और तुम लाजवाब लगते हो और तुम लाजवाब लगते हो इस तरीके से अगला है थोड़े पापड यू ना पो थोड़े पापड यू ना पो पुराने आम कम भी कहेंगे कैफे में ऐसे फर्माओ मैडम नूडल्स लाओ तो इस तरीके से आप याद कर लेना अब इसमें मैं आपको बताता हूँ कि यह क्या क्या चीज़ है जो पूरी पिरेक्टे वाल है वो क्या क्या है अब यहाँ पर देखो इसको बोलते हैं हम अलकली मेटल इसका नाम है अलकली मेटल इसको बोलते हैं अलकलाइन अर्थ मेटल अलकलाइन earth metal अब इसमें alkali metal में एक important चीज है hydrogen इसमें नहीं आता है hydrogen की position तो आज तक uncertain है इसको आप बीच में यहाँ भी कहीं रख सकते हो hydrogen की property alkali metal से और halogen इससे resemble करती है लेकिन hydrogen जो है वो आप बीच में रख सकते हो अच्छी देखे इसलिए मैंने यहाँ रख दिया ठीक है तो यह alkali metal actual में कहां से शुरू होता है lithium से तो lithium से फ्रेंशियम तक alkali metal है hydrogen इसमें नहीं आता है यह alkaline earth metal हो गया बीच वाले को इसको पूरे को बोलते हैं D-block यह है अपना क्या D-block या transition elements ठीक है कहीं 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 यहाँ सा बोलते हैं कि ZNCD और HG transition element नहीं होते हैं वो आगे अपन D-block में बात करेंगे ठीक अलग से एक chapter है पूरा इन और्गनिक का तो अभी सिर्फ आप यह धियान लखो कि यह पूरा क्या D-block यहाँ से यहाँ तक यह पूरा यह है अपना F-block इसको बोलते है F-block और यहाँ से लेकर यहाँ तक यह है P-block P-block ठीक है और इसको बोलते है अपन inert gases inert gases ठीक आप इसमें group number और period number कैसे assign होते हैं यहाँ पर यह first period यह second यह third यह fourth यह fifth यह sixth और यह seven तो total seven period होते हैं इसमें और group number कैसे आप रख सकते हो यह one, यह two यह three four, five, six seven, eight, nine ten, eleven, twelve thirteen, fourteen fifteen, sixteen seventeen और यह eighteen ठीक है और यह जो पहली वाली series F-block की इसका नाम है lengthenoids lengthenoids बोलते हैं इसको और जो दूसरी series है इसका नाम है actenoids actenoids ठीक है रहे यह lengthenoids यह actenoids lengthenoids किस period में आते हैं अगर आपसे पूछे तो क्या वो लोग है sixth period group कौन सा third actenoid कहा आते हैं seventh period में group कौन सा again third ठीक है इस तरीके से होता है तो पहले आप यह note कर लो फिर मैं इससे related और भी आपको चीज़ें बताता हूँ hello students जैसा कि मैंने आपको बताया था period table में कि जो हमारी पूरा modern period table है उसमें क्या-क्या होता है फिर से एक बार revise कराता हूँ फिर उसके बाद अपन कुछ और information लिखेंगे इसकी तो जैसे period की बात करें modern period में तो seven period होते हैं और अगर group की बात करें तो 18 group होते हैं extreme left में s block को place किया गया है extreme right में p block होता है s block में होता है group number one and two p block में होता है group number 13 से 18 18 वाले को हम inner gases भी बोलते हैं ठीक है अब इसके बाद बीच में आता है transition metal या d block element उसके बाद सबसे नीचे आप देखोगे तो f block element f block को बोलते है inner transition element तो ये सब information होती है तो इसके बारे में आपने लिख लेते हैं तो block wise classify में कर रहा हूँ जैसे s block होगा तो s block को सबसे पहली बात s block का electronic configuration क्या होगा s block का electronic configuration होता है ns12 जिसमें से दो अपने पास group होते है एक है alkali metal और एक है alkaline earth metal alkali metal के लिए ns1 इसका outermost electronic configuration है और alkaline के लिए ns2 इसका outermost electronic configuration है ऐसा होता है p block का electronic configuration vary करता है ns2 np1 से लेकर 6 तक अब इसमें क्या क्या होता ये outer वाला मैंने लिखा ठीक है जैसे अगर मैं आपसे बुलू boron family तो boron family में ns2 np1 होगा जो boron की पूरी series थी carbon family उसमें ns2 np2 होगा इसी तरीके से nitrogen family ns2 np3 होगा oxygen family ns2 np4 होगा halogens ns2 np5 होगा और inert gases ns2 np6 होगा लेकिन helium उसमें exception है helium का ns2 होता है d block की बात करें तो d block में कहां से कहां तक वैरी करता है ns12 और n-1 d 1 से लेका 10 तो ns या तो 1 होगा या ns2 होगा और n-1 d 1 से 10 तक वैरी करेगा जैसे अगर आप मैं कुछ electronic configuration बोल के बता रहा है जैसे chromium का आपन आउटर लिखा करते हैं तो कैसे लिखते थे 4s1 chromium का 4s1 3d 5 ऐसा है तो यहां जो place कर रहे हो उससे एक कम यहां पर आएगा जैसे 4 बोला मैंने यहां पर n को तो 4-1 3 हो जाएगा आपका d तो 4s के साथ 3d का combination चलेगा ऐसा अगर मैं यहां 5s बोलूंगा तो यहां 4d आजाएगा यहां 6s बोलूंगा तो यहां 5d आजाएगा इस तरीके से यहां 7s बोलूंगा तो यहां 6d आजाएगा ऐसा है तो actual में क्या है d block का ns1 से 2 vary करता है और 1 और 2 vary करता है और n-1 d कहां से कहां तो vary करता है 1 से लेका 10 तक d1, d2, d3, d4, d5, d6, d7, d8, d9 और d10 इस तरीके से अब f block में क्या होता है f block का जो configuration है इसमें 2 series होती ही अपने बास एक होती ही अपनी lengthenide और एक होती ही actenide lengthenide में जो configuration होता है वो होता है n-2 f 1 से 14 n-1 d 0-1 और ns 2 ऐसा होता है इसमें e block की पहली series यह किसके लिए है यह lengthenide के लिए है ln लिखर हो lengthenide इसी तरीके से actenide ac के लिए क्या हो जागा actenide के लिए n-2 f 1 से 14 n-1 d 0 से 2 0,1 और 2 इसमें 3 होता है na d में और ns 2 अब जैसे यहाँ पर n पुट करोगे तो यहाँ n क्या पुट करोगे actenide कहाँ पर आता है 7th period में तो यह 7 यह हो जाएगा 6 यह हो जाएगा 5 इसमें क्या पुट करोगे 6 तो यह 5 और यह फिर 4 इस तरीके से electronic configuration vary करता है अब अगर s block की बात करें तो s block कहाँ पर होते हैं यह होते हैं extreme left में extreme left आपको मैंने predictable बताईए तो उसमें आप देखोगे तो extreme left में s block रखे हैं और इसमें 2 group हम लिखते हैं एक first group और एक second group first group का नाम है alkaline metal और second group का नाम है alkaline earth metal ठीक है यह basic information हम समझ रहे हैं पिर इक्टेवल के बारे में आप इक्टेवल देखके भी idea लगा सकते हो पी ब्लॉफ होता है extreme right में extreme right में अब इसमें क्या-क्या series होती है एक 13 group 14, 15, 16, 17 और 18 13 group का नाम है boron family 14 का नाम है carbon family 15 का नाम है nitrogen family और इसको nitrogen भी बोलते हैं ठीक है 16 का नाम है oxygen family oxygen family जिसको charlcogen भी बोलते हैं 17 को बोलते हैं halogens और 18 होता है आपका inert gases ऐसा होता है इसमें ठीक है D block में क्या होता है D block में basically हम 3 series की study करते हैं एक चल में 4 होती हैं हम 3 की study करते हैं एक है 3D series एक है 4D series और एक है आपका 5D series 3D series कहा से start होती है scandium से zn तक अगली itrium से cadmium तक ठीक है और इसमें होता lengthenum और इसके just बात आता हफनियम याद करो lengthenum के just बात से cerium start होता और cerium से लेकर lorencium तक cerium से लेकर lorencium तक sorry lutecium तक cerium से lutecium तक यह होता है आपका first inner transition जो की F block की पहली series होती है तो cerium से lutecium तक वो होता है फिर lutecium के बाद फिर क्या आता है HF आता है और HF से लेकर HG तक होता है अगर मैं atomic number की बात करूँ तो 21 से यह 30 ठीक है यह 39 से लेकर 48 इसका 57 इसका 72 और इसका 80 होता है यह इनका atomic number 58 से लेकर 71 तक cerium से lutecium होता है ठीक है तो basically इन 3 series के बादे में हम study करते हैं इसमें D block में A block में क्या होता A block की दो series है एक है lengthenoid lengthenoid सुरू होता है आपका cerium से लेकर lutecium तक मतब 58 से लेकर 71 तक और एक होता actinoids actinium के जस्वात से आता है तो यह होता है thorium 90 thorium से लेकर lorencium 103 तक ऐसा होता है तो यह series मैंने आपको बता दिए यह विससे related और भी information है जैसे information की अगर बात करें तो S and P block elements S and P block elements are collectively known as representative element इनको representative element भी बोलते है एक point और third period element third period elements are called typical elements typical elements third period element को typical element क्योंकि third period के elements से ही उसके आगे के जो element उस particular group के उनकी property decide होती second period से decide नहीं होती उसमें कुछ anomalous behavior भी होते है जो आगे study करेंगे है अपन ठीक है और point है वो मैं यहां लिख देता हूँ atomic number atomic number 92 onwards all elements are known as transuranic elements transuranic elements और यह सारे man-made elements है और अगर आपसे बोले periodical में कितने element discover हो चुके तो 118 तक पूरी periodical fill हो चुकी है सारे element discover हो चुके है और यह कैसी general knowledge का point है ऐसा कौन सा alphabet है जो periodical में कहीं नहीं आता तो वो alphabet होता जे ध्यान लगना ऐसी बता दिया मैंने आपको तो यह कुछ basic information थी block wise तो अब फिर से एक बार फिर से revise कराता हूँ क्या क्या होता है modern period table में 7 period 18 group period का नाम 1 से लेकर 7 तक उसकी numbering की गई है group को 1 से लेकर 18 तक numbering की गई है ठीक है उसके बाद S block कहां कर डोपर होता है P block कहां होता है extreme right में होता है transition element यह D block कहां होता है beach में होता है S और P के इसलिए उसको transition element बोलते है क्योंकि दौनों की property रहती है S block में metals place किये गए है P block में metal भी है non-metal भी है, metaloid भी है D block में metals है और वो metal है वो बहुत सारे colored compound या colored iron बनाते हैं, ठीक है, F block कहां रखा गया है, bottom पे विलकुल, नीचे, दो series होती है, एक lengthenoid, एक actenoid, ठीक है, lengthenoid series कहां से सुरू होती है, cdm से, कहां खतम होती है, lutetium पे, actenoid कहां सुरू होती है, thorium से, कहां खतम होती है, lorencium पे, d block की 3 series है, 3D, 4D, 5D, 3D series, scandium से zn तक, 4D series, ittrium से cadmium तक, 5D series में lengthenum, फिर hafnium से लेकर hg mercury तक, atomic number की बात करें, तो scandium 21 से लेकर zn 30 जाता है, ittrium 39 से लेकर cadmium 48 तक जाता है, lengthenum का होता 57, फिर hafnium का 72 से लेकर फिर आगे बढ़ते जाओगे, hg तक 80 तक पहुँच जाओगे, p block में चलते हैं, boron family, carbon family, nitrogen family, halogen और inert gases होते हैं, boron family, nitrogen family और carbon family को उसी नाम से जानते हैं, nitrogen के और भी नाम होते हैं, nitrogen को nicogens बोलते हैं, oxygen वाले को chalcogens बोलते हैं, ठीक है, तो यह कुछ नाम हैं, जो याद रखना आपको, तो इस तरीके से मैंने आपको पूरी information दे दी, इसके period table की, और information चीए तो आपके सामने period table होगी, तो उससे देखके भी आप सारी information का पता लगा सकते हो, जो मेरे according, जो important information थी, वो मैंने आपको दे दी है, इसको note कर लो, फिर आगे बढ़ते हैं, अब हम अगले topic पर आगे बढ़ते हैं, अगला topic है हमारा, IUPAC में, atomic number 100 से जादा, उनके लिए एक name लिखाता, तो वो name कैसे लिखते हैं, उसके लिए आपको digit के according उसका नाम पता होना चीए, ठीक है, तो समझ लो क्या क्या लिखोगे, जैसे digit है अपना 0, तो 0 के लिए name लिखते है, nil, और abbreviation इसका पहला जो alpha beta वो लिख देना बस, n, इसी तरीके से 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, क 6 के लिए hex, ठीक है, hex, 7 के लिए sept, 8 के लिए oct, 9 के लिए n, ऐसा होता है, ठीक है, यह organic मेलग चीज होती थी, उसमें क्या होता था, sept की जगए heft लिखते थे, n की जगए non लिखते थे, यहाँ पर digit के according इसके नाम है, और जो पहला वाला alphabet है, वही इसका abbreviation होगा, तो जो short form हम लिखेंगे, वह abbreviation के according लिखेंगे, वह मैं आपको लिखना बता दूँगा अभी, कैसे लिखना है, ठीक है, तो पहला alphabet इसका abbreviation है, जैसे, मालो आपको नाम लिखना है 101 का, तो ध्यान से देखना ज़रा, digit wide लिखेंगे, पहला digit क्या है, 1, 1 के लिए un, दूसरा digit क्या है, 0, 0 के लिए nil, तीसरा digit क्या, 1, 1 के लिए un, ऐसा, और लास्ट में आप अपनी तरफ से i, um और add कर देना, ठीक है, ये add करता है, तो un, nil, un, um, 101 का, चलो आगे चड़ते हैं, 102, पहला digit, 1, 1 मतलब un, दूसरा digit, 0, 0 मतलब nil, तीसरा digit, 2, 2 मतलब by, अब देखों, यहां पर by में i आगे हैं, तो em में i उड़ा देंगे, बस u और m लिख देंगे, ठीक है, un, nil, by um, 2 e निल आएंगे, कब, last में, यहां पर ऐसा नहीं करना आपको, ठीक है, यह तो digit wise का नाम है, last में जो i, um है, अगर 2 i एक साथ आ रहें, तो 1 i उड़ा देंगे, जैसे 103, पहला digit 1, un, दू quardium, quad और फिर i, um, ठीक है, 105, un, nil, pentium, ऐसे, समझे के बात को, 106, un, nil, hexium, 107, un, nil, septium, समझते जा रहो ना, 108, un, nil, octium, ऐसे, 109, un, nil, enium, ऐसा, 110, 110, un, un, 0, देखो, un, un, 0 के लिए, nil, फिर i, um, ऐसा, 111, un, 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 इसी तरीके से आब 118 तक लिख लेना, ठीक है, अब इनका abbreviation क्या होता है, ये, इसके according इनका short form में नाम क्या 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 लिखते हैं, देखो, पहले का abbreviation क्या है, इधर, u, 0 के लिए क्या लिखते हैं, बताओ, n, और फिर से 1 के लिए u, ऐसा, un, un, ऐसी आब आगे बढ़ते जाओ, तो 1 के लिए u, फिर n और फिर y के लिए b, ऐसे, इसके लिए 1 के लिए u, 0 के लिए n, 3 के लिए t, trium, un, nil, quadium, un, nil, pentium, un, nil, hexium, un, nil, septium, un, nil, octium, पहला पहला लिखना है बस आपको है न, पहला पहला एल्फावेट, 1, 1, 1, un, un, anium, इसी तरीके सा 1, 1, 8 तक पूरे complete कर लेना, नोट कर लो इसको, Next topic पर आगे बढ़ते हैं, अब prediction of period group और block का कर लेते हैं, आपको कोई भी particular element बोल देंगे और आपसे बोलेंगे कौन से period में हैं, कौन से block में हैं, कौन से group में हैं, अगर वो element आपको direct period table याद है, तब तो बहुत ही अच्छी बात है, नहीं याद है, तो कुछ proper तरीके होते जिससे आप पता लगा सकते हो, क्या होते हैं, तरीके देखो, सबसे पहला point में period के लिए बता रहा हूँ, period of element, period of element, corresponds to the principal quantum number, principle quantum number of valence shell, valence shell क्या होती है, जो outermost orbit होता है, उसी को बोलते है, valence shell, ठीक है, अब यह example से clear हो जाएगा, अब यह अपन सिर्फ point point लिख लेते हैं, क्या क्या है, second यह तो हो गया आपका period के लिए, block of element corresponds to the subshell, to the subshell in which last electron is present, आपको last electron चेक करना है, last electron कहांबर किस subshell में present है, वही हमारा क्या हो जाएगा, उसका block हो जाएगा, third point group number के लिए, group number, अलग-अलग होते हैं, जैसे, आपने block पता कर लिया, तो for s block element, for s block element, जो group number होगा, group number is equal to number of electrons, present in valence shell, valence shell में कितने electron present है, वह उसका group number हो जाएगा, for p block element, for p block, क्योंकि block आप पहली पता कर चुके होगा, second point में, for p block element, for p block elements, group number is equal to 10 plus number of electrons present in valence shell, outermost orbit में जतने electron present है, उसमें 10 add कर दो, third, for d block elements, for d block elements, d block element के लिए क्या होता है, group number is equal to number of electrons, number of electrons present in n-1d sub shell इस तरीके से हम निकालता है, ठीक है, नोट कर लो इसको फिर मैं example से आपको किलिर समझाता हूँ, चला अब हम कुछ question से समझते हैं कि किस तरीके से आप period, block और group का पता लगाते हो, देखना दियान से, जैसे sulfur है, अगर मुझे याद है तो बहुत अच्छी बात है, अगर याद नहीं है तो क्या करना है, sulfur का atomic number होता है 16, ये तो आपको याद रखना पुड़ेगा है, ना, इसका electronic configuration fill कर रहा हूँ मैं, 1s2, 2s2, 2p6, 3s2 और 3p4, ये अपनने सी के लिए atomic structure में, है ना, तो 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p4, ये sulfur का क्या आगया, electronic configuration, पहला point, period बताओ क्या होता है, period क्या होता है, जो भी valence shell होती है, valence orbit होता, वो ही period होता, जैसे, अगर मैं shell के according बोलू, तो ये हो गई आपकी first shell, ये हो गई आपकी second shell, ये हो गई आपकी third shell, ठीक है, तो valence shell कौन सी होगी, third shell, इसका मतलब, इसका period होगा, third, पहली बात, दूसरी बात, इसका block का कैसे पता लगाओगे, last electron किस sub-shell में जा रहा है, last electron, p में जा रहा है न, इसका मतलब, इसका block हो गया, p block, अब बताना है group number, तो p block के लिए group number क्या होता था, group number is equal to 10 plus number of electron present in valence shell, valence shell कौन सी है, ये है न, तो इस third orbit या third cell में कितने electron है, 4 plus 2, ये third orbit के अंदर के सब cell है न, तो 4 plus 2, ये तने electron होंगे उस cell में, तो कितने 6, means 16th group होगा इसका, ऐसे पता लगाते है, एक और हो जाए, ये पहला होगे, दूसरा देखना, FE 26, ठेक है, फिल करो, 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, 4s2, ये होगे 20 तक, और 3d6, ये 26, अब ध्यान से देखना, ये है मेरा first orbit, या first cell, ये है second, और यहां से लेकर, ये, ये है मेरा third cell, और ये वाला क्या है fourth, हम फिलिंग के time पे लिखते भले ही पहले हैं, लेकिन 4s तो fourth orbit में मिलेगा न, 3d3rd में मिलेगा, तो third cell में 3s, 3p3d, और fourth orbit या fourth cell में 4s2 मिलेगा, अब ध्यान से देखना, पहला period बताओ, period कैसे पता लगाते थे, जो भी valence cell होगी, वही उसका period होगा, valence का मतलब outermost orbit ये, outermost cell, तो outermost orbit ये होगा, ना किये, ध्यान लखना, outermost orbit ये होगा, मतलब period होगा, इसका four, भाई, 1, 2, 3 के बादी तो four आएगा, इसलिए outermost four होगा, block बताओ, last electron कहां जा रहा है, किस sub shell में जा रहा है last electron, d में, तो d block, block, और d block के लिए group number होता था, n minus 1d वालों में कितने electron है, और ns वालों में कितने electron है, ns का मतलब outermost ठीक है, तो outermost वाला ns ये ले लो, और उसका n minus 1d क्या हो जाएगा, 3d, क्योंकि n की value four है, तो n minus 1d 3 आएगा, तो ये plus ये, तो 2 plus 6 कितना हो गया, 8, तो इसका group number हो जाएगा, 8, ऐसा करना है आपको, समझे बाद को, एक और करेंगे, एक और देखो, अगला है, manganese, ठीक है, इसका देखना, 25, fill करेंगे इसको, 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, 4s2 और 3d, 5, ऐसा है, तो पहली बात, period number क्या होगा, outermost orbit कौन सा है, ये first orbit, ये second orbit, इन तीनों को मिला के third orbit और ये fourth orbit, मतलब, fourth orbit, outermost orbit है, तो period हो गया, इसका four, last electron कहां जा रहा है, d-subshell में, तो इसका block हो गया, d, group number कैसे निकालते थे, d block के लिए, n-1d में कितने electron है, और ns में कितने electron है, तो total 7, तो ये हो गया, इसका group number, इस तरीके से पता लगाते हैं, एक final or कर लेते हैं, जैसे माल लो, आपको निकालना, chlorine, ठीके, atomic number क्या है, 17, फिल करो, 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p5, ओके, आप देखना ज़रा, period कौन सा होगा, भई, outermost orbit में, outermost orbit कौन सा है, third orbit है, outermost, तो period हो गया, third, block बता दो ज़रा, last electron किस में जा रहा है, P में तो P block, group number P block के लिए होता था, 10 plus valence electron, और valence electron मतलब outermost orbit, orbit कौन सा है, third, तो 5 plus 2 कितना हो गया, 7, 10 plus 7, 17, इसका group number, ऐसे करते हैं, note कर लो फिर आगे बढ़ते हैं,